नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है इससे परिसानी होती है आई ये जानते हैं अब इसका इलाज एक ऐसी दवा जो कर देगी बावासीर को बिल्कुल जड़ से ठीक रीठा जी हाँ रीठा जिसे बालों के स्वास्त के लिए इस्तमाल किया जाता है रीठा को कूटने के बाद उस रीठे के पाउडर को गरम तवे पर भून कर काला कर लें उसमें से जो धुवा निकलेगा धुवे में बहुत बदवु होती है तवे पर तब तक भूने जब तक की वो भून कर काला ना हो जाए तवे पर तेल सा हो जाएगा तेल को जलने ना दें अब उसे रीठे को जोकुट से ठंडा करते समय बुलबुले निकलेंगे इसे ठंडा करें ठंडा करने के बाद वो जब सक्त हो जाए तब उसे फिर से कूटी एबारिक पाउडर बना लीजिए जितना भी पाउडर बना हो उतिन ही मात्रा में सूखा कथा उस में मिला दीजिए फिर मुनकका लीजिए मुनके में से बीच निकाल कर थोड़ी जगा पर बना कर उसमें यही तयार किया हुआ पाउडर भर दीजिए खाली कैपसूल लेकर इस पाउडर को उसमें भर दें लगभग 30 कैपसूल तैयार करें एक महीने के लिए और डेली एक कैपसूल खाया करें कैसी भी पावासीर हो उसमें आपको असातीत लाब मिलेगा जिवी कंद को सूरन भी बोला जाता है आप इसकी सबजी बना कर रोजाना खाईए जिवी कंद का सेवन अधिक मत्रा में कीजिए आपकी बावासीर ठीक हो जाएगी तो जाना आपने कि बावासीर को आप घर पे ही कैसे ठीक कर सकते हैं वो भी जड़ से खतम एक बाद इसनुसके को आजमा कर जरूर देखें लाब होता है या नहीं और परेडाम आने पे हमारे कमेंट बॉक्स पे कमेंट भी करें तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परशानी का हर ढूंट रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यबाद नमस्कार